जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है रोमियो के पुस्तक, उसका सातवां अध्याय और उसका चौदहवां और पंद्रहवां पद। वचन कहता है, क्योंकि हम जानते हैं कि व्यवस्था तो आत्मिक है, परंतु मैं शारीरिक हूं तथा पापों के हाथों बिका हुआ हूं। इसलिए जो मैं करता हूं उसको समझ नहीं पाता, क्योंकि जो मैं चाहता हूं वो नहीं किया करता, परंतु जिससे मुझे घृणा है वही करता हूं। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। वचन हमें क्या बताता है कि हम सच और झूठ को जानते हैं, क्या सही है क्या गलत है हम जानते हैं। हमें परमेश्वर ने बुद्धि दी है, लेकिन हमारे अंदर जो पाप बसा हुआ था, वो जो पाप का बीज था, हम उसके दास थे और हम अपने अनुरूप हम सही चीज़ को नहीं कर सकते थे, नहीं कर पाते थे और हम वो गलत काम कर बैठते थे जो नहीं मुझे करना चाहिए था। परमेश्वर के विरुद्ध कर बैठते थे वो काम जो हमें नहीं करना चाहिए था। दोस्तों, हमारी हालत एक दास की तरह थी, हमारी हालत एक गुलाम की तरह थी। हम गुलाम बने हुए थे दास के, हम गुलाम बने हुए थे उस पाप के, उस पाप का बीज जो हमारे अंदर था। दोस्तों, इसमें पौलुस अपनी बेबसी के बारे में बता रहा है। वो बेबसी जो चाहकर भी वो निकाल नहीं सकता है, क्योंकि उसके अंदर कोई शक्ति नहीं है, उसके अंदर कोई पावर नहीं है। हम जानते थे कि क्या अच्छा है, हम जानते थे कि क्या बुरा है, हम जानते थे कि क्या सही है परमेश्वर के लिए, लेकिन वो बेबसी, वो दासपना, वो गुलामी हमारे अंदर इतनी थी पाप के लिए कि जो पाप चाहता था हम वही करते थे। दोस्तों, मुझे याद आता है यहूदा इस्करियोती, जिसको यीशु मसीह नहीं चुना था, जो यीशु मसीह का चेला था। मैं कभी-कभी सोचता हूँ और उसके बारे में आंकता हूँ तो मुझे लगता है कि उसने जांचा था, उसने सब कुछ देखा था। यीशु मसीह को पानी पे चलते हुए देखा था, उसने यीशु मसीह को मुर्दों को जिंदा करते हुए देखा था, अंधों को आंखें देते हुए देखा था, बहरों को सुनाते हुए देखा था, कोढ़ियों को शुद्ध करते हुए देखा था, बारह हजार लोगों को खाना खिलाते हुए देखा था। उसने सब कुछ देखा था, लेकिन वो अच्छाई जानता था प्रभु की, लेकिन उसके अंदर पाप का बीज था और वो पाप का बीज उसे उकसा रहा था पाप करने के लिए, और वो अपने आप को रोक नहीं सका। वो, वो इतना गुलामी के उसमें था कि वो परमेश्वर के सामर्थ्य को नहीं देख सका और परमेश्वर के सामर्थ्य उसे रोक नहीं पाया और उसने पाप किया और उसने गवाही दी। हालेलुया। लेकिन जैसे उसे समझ आया, लेकिन जैसे उसे समझ आया कि मैंने पाप किया है, जैसे उसे समझ आया कि सच्चाई क्या है, सच क्या है, ज्योति क्या है, यीशु क्या है, उसी पल उसने अपना, अपने जीवन को ख़त्म कर लिया, उसने सुसाइड कर लिया। दोस्तों, ये पाप हमारे जीवन में यही चीज़ लाता है। ये पाप हमें बर्बाद करने के लिए आया था, ये पाप हमें जीवन को ख़त्म करने के लिए हमारे जीवन में आता है और हमें दास बना देता है। और इसी पाप को ख़त्म करने के लिए यीशु मसीह ने अपना लहू बहाया। दोस्तों, आप सोचिए कि अगर यीशु मसीह लहू नहीं बहाता, अगर यीशु मसीह का पवित्र सामर्थ्य लहू नहीं बहता, तो वो पाप जो हमारे अंदर था, जो हमसे बुराई करवा रहा था, वो कभी नहीं निकल सकता था। इसलिए धन्यवाद यीशु मसीह का, धन्यवाद पिता परमेश्वर का कि उसने अपनी योजनाओं को हमारे जीवन में उतारा, हमें समझ दी, हमें ज्ञान दिया, ताकि हम यीशु मसीह के लहू पर विश्वास करें और उसका लहू हमें पूरी तरीके से आज़ाद कर दे उस पाप से, आज़ाद कर दे उस गुलामी से, और स्वतंत्रता की सुबह हमारे जीवन में आए, स्वतंत्रता की ज्योति हमारे जीवन में आए। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे प्यार के लिए, धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे अनुग्रह के लिए। आइए दोस्तों, हम प्रार्थना करते हैं और धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं परमेश्वर आज की सुबह परमेश्वर तूने हमारे अंदर से वो पाप का बीज निकाला और अपनी आत्मा को उड़ेला हमारे अंदर। धन्यवाद देते हैं परमेश्वर ताकि हम उस बुराई से निकल सकें परमेश्वर, हम उस बेबसी से छुटकारा प्राप्त पा सके परमेश्वर। धन्यवाद देते हैं यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से हर सुनने भाई बहनों के लिए आशीष मांगते हैं, सुख मांगते हैं, चंगाई मांगते हैं। धन्यवाद। प्रार्थना आपने सुनी कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।